हेलो डियर, स्वागत है आपका फिर से e1 coaching center YouTube channel पे। तो आज इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो आपके डाउट्स हैं ना, जो पिछली वीडियोस में आए हैं, जो कि हमने अपलोड की थी पजल और सिटिंग को लेके, वो सारे के सारे डाउट्स मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ। डाउट्स ये आ रहे हैं कि पहले आप सिटिंग और पजल करवा रहे हो, उसके अलावा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं एग्जाम में आते हैं वो क्यों नहीं करवा रहे। तो इस चीज़ की मैं क्लैरिफिकेशन देने के लिए सबसे पहले इंट्रो में यही बोलना चाहूँगा, फिर हम अगला हम जो है आज का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो पहली बात तो ये, हमारी जो ये सीरीज़ है, मैंने क्या कहा था या हमने क्या स्टार्ट किया हुआ है, ये पिछले साल एसएससी के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं, एसएससी MTS है, सीजीएल है, CHSL है, सीपीओ है, जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उसमें हम क्या कर रहे हैं, टॉपिक वाइज क्वेश्चन छांट छांट के आपको करवा रहे हैं, हाई लेवल वाले, मतलब जो फंसने वाले हैं, ट्रिकी लेवल के क्वेश्चन है या टॉप लेवल के क्वेश्चन है, इन शॉर्ट ये हमने डिसाइड किया है। तो आपका टारगेट है सीजीएल। अब आप ये सोच के चल रहे हैं कि सीजीएल CHSL में तो सिटिंग पजल आया ही नहीं है, वो तो MTS में आया था, तो इस बार भी चांसेस हैं कि MTS में ही आएगा। तो ये आप बहुत बड़ी गलती करेंगे अगर आप ऐसे चल रहे हैं ना कि पिछले साल तो इसमें आया नहीं है तो अब हम क्यों करें। अब मैं आपको क्लियर कर दूं, पिछले साल तो सीजीएल की एग्जाम में जो है डिस्टेंस या डायरेक्शन या डायरेक्शन टेस्ट के भी क्वेश्चन नहीं आए, तो क्या आप वो टॉपिक नहीं करके जाएंगे? आप खुद सोचिए। अब एसएससी अगर एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है तो वो क्वेश्चन का जो पैटर्न है पक्का शफल करेगा, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं। और आपने अगर रियलाइज किया हो, अगर आपने पिछले साल एग्जाम दिया था तो आपको पता ही होगा कि क्वेश्चंस का लेवल कैसे था। अब धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, आप इंस्टेंटली आपको लेवल बढ़ा के तो एसएससी नहीं देगा ना, वो धीरे धीरे लेवल बढ़ाएगा। लेवल कहाँ बढ़ा था? कोडिंग डिकोडिंग के टॉपिक में, और तो और मिसिंग नंबर में, ग्रुप एनोलॉजी के क्वेश्चन में लेवल बढ़ा था, आपको पता ही है। खैर जिन्होंने एग्जाम नहीं दिया तो उनको मैं थोड़ा क्लियरिटी देना चाहता हूँ इस चीज़ की। तो इस तरह से लेवल बढ़ा था, तो और टॉपिक के थ्रू भी तो बढ़ सकता है, ब्लड रिलेशन में आ सकता है, डायरेक्शन टेस्ट में आ सकता है, sitting puzzle full on chances हैं कि पक्का आएगा। तो ऐसे टॉपिक्स को भी लाइटली मत लीजिए। मुझे पता है कि आपकी डिमांड क्या क्या है, आपको किस तरह से कवरिंग देनी है हर एक टॉपिक की। तो जो लोग या टीचर्स जो हैं ऐसे टॉपिक्स नहीं करवाते हैं ना, तो सबसे पहले मैं वो टॉपिक करवा दूंगा ताकि आपके मन में ये ना रहे कि जो पिछले साल के एग्जाम में सीजीएल CHSL के एग्जाम में आए थे क्वेश्चन, सिर्फ उन्हीं की प्रैक्टिस करवाई है, ये तो सिटिंग पजल आ गया, वो तो आया नहीं था। अरे भाई, मैं सीजीएल CHSL को हम लोग टारगेट नहीं कर रहे हैं, हम सीजीएल CHSL के साथ साथ MTS और सीपीओ के भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं। हालांकि ये सब डिसाइड किए हुए हमें सिर्फ हफ्ता दस दिन ही हुआ है आई थिंक, जब से आपको ये वीडियोस मिलने लगी हैं रेगुलर बेसिस पे, जो हमारी ये सीरीज़ चल रही है सभी एग्जाम्स को लेके। बट मैं आपको एक और बात क्लियर कर दूं, ये चीज़ जो है, ये सीरीज़ स्टार्ट करने से पहले मैंने ऑलरेडी डिसाइड कर ली थी, जिसमें कि आपको ये वीडियोस भी मैंने अपडेट करके दी हैं यूट्यूब पे ही।
अब यहाँ पर डिफरेंस सिर्फ इतना है, ये क्वेश्चंस जो हैं मैं कहाँ से उठा के मैंने करवाए थे, एक तो सीजीएल और CHSL के एग्जाम में, बस। अब डिफरेंस क्या है, हम जो ये सीरीज चला रहे हैं उसमें MTS और सीपीओ भी इंक्लूड हो गया है, गॉट इट। तो ये पिछली वीडियोस भी आप गो थ्रू कर सकते हैं। अगर सीजीएल CHSL में से मैंने टॉप लेवल के क्वेश्चन उठा लिए, अब आपके ही अकॉर्डिंगली मैं सोचूं तो MTS में तो क्वेश्चन का लेवल लो होता है, तो भाई ये कर लो अगर आपको लगता है कि MTS का लेवल लो है, ठीक है। बाकी एक बार पूरा एनालिसिस लेके आया करो पहले तो, कि मैंने एक दो के कमेंट ये भी देखे हैं, ना मुझे याद नहीं है, चलो पॉइंट आउट भी नहीं करूंगा। कमेंट ये आया था कि सिटिंग और पजल में कि ये लेवल तो आता ही नहीं है। दूसरी बात, अगर हम सीजीएल CHSL को ही टारगेट कर लेंगे तो MTS तो इतना आसान आता है, बच्चा भी चुटकियों में कर लेगा। तो कोई बात नहीं, एक बार आप MTS का कोई भी पेपर उठा के देख लेना किसी भी शिफ्ट का, आपको पता चल जाएगा कि क्वेश्चन का लेवल उसमें भी कैसा था। तो ये तो आप अपने दिमाग से निकाल ही दो कि मैं हम जो है अपने एंड से ही सारे टॉपिक्स लेके आ रहे हैं, जो हमारी मर्जी है। टॉपिक वाइज जो है वो पिछले सभी एग्जाम्स में से एसएससी में आए हुए CPO, CGL, CHSL, MTS, मैं बार बार बोल रहा हूँ इस चीज़ को, सभी एग्जाम्स में से ही हम क्वेश्चन जो है छांट छांट के आपको करवा रहे हैं टॉपिक वाइज, ओके। और रही बात इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भाई सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। अब डिमांड आ रही है एनोलॉजी, क्लासिफिकेशन, कोई बात नहीं, आप बोलो इस चीज़ को, ठीक है, और बनता भी है क्योंकि आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में डाउट जो है उन्हीं टॉपिक्स में आता है, तो टेंशन मत लो। अब ऐसा है कि हम मेरी जो वीडियो डल रही है वो डल रही है तीसरे या चौथे दिन में जाके, आपको ऐसे ही रिसीव हो रही होगी। अब टेंशन मत लो, हमने ये भी डिसाइड किया था कि अगर हमारे पास तीस दिन है और एक एक वीडियो डेली आएगी तो हम तीस से चालीस वीडियोस देंगे। बट ये भी अगर आपने ध्यान से सुना हो, अगर हमें साठ सत्तर वीडियो भी देनी पड़े ना टॉपिक कंप्लीट करने के लिए, तो वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। आप इसमें टेंशन मत लो, पेशेंस रखिए बस, ठीक है। टॉपिक सारे मिलेंगे और आपसे ज़्यादा जल्दी हमें होती है हर एक चीज़ को कवर करवाने की, ओके। क्योंकि अगर हमने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है कि आपका पेपर क्रैक करवाने की, तो हम पे ही छोड़ दीजिए ना। आपका सिर्फ टारगेट क्या है, पढ़ो, ओके। कंटेंट आपको टाइमली मिलता रहेगा, ठीक है, जल्दी हमें भी है। अब एक ही बार में अगर हमें सारी की सारी वीडियोस दे देते हैं हम लोग, तो देखने और सुनने और समझने के लिए भी तो आपको टाइम चाहिए, ठीक है। तो पेशेंस रखो। बाकी अगर आपको आपने ये वीडियोस नहीं देखी हैं, वो पिछले साल के सिर्फ सीजीएल और CHSL से ही मैंने क्वेश्चन उठाया है, क्लियरली बोलता हूँ मैं, ओके। तो ये वीडियोस जाके देख सकते हो। Counting of figure, coding decoding, blood relation और सिलोजिज्म, ये चार वीडियोस ऑलरेडी अपडेटेड है। इस सीरीज के अंदर मैंने सिटिंग और पजल की जो वीडियो है जो अभी है आपको दी है, ठीक है। तो सारे ही इंपॉर्टेंट है, तो टेंशन मत लेना। चलो खैर, आज चलो अभी स्टार्ट करने लगे हम आज का नया टॉपिक Venn Diagram को लेके।
बहुत ईजी टॉपिक है अगेन, बट बात यह है कि मैं यहाँ पर ईजी क्वेश्चंस नहीं लेके आया हूँ, ये क्वेश्चन है फंसने वाले। Venn Diagram टॉपिक के अंदर आपको भी पता है कि हम जो है सर्कल या कुछ एक सेट्स के बीच में रिलेशन आइडेंटिफाई करते हैं। सारी सारी चीज़ें आपको क्लियर हैं। तो दो तरह के क्वेश्चन आते हैं जिसमें कि हमारा जो है एक नॉर्मल हमें कुछ पैरामीटर्स गिवन होते हैं, उसमें डायरेक्ट कनेक्शन बनाते हुए हमें Venn Diagram चूज करना है। दूसरी टाइप आती है हमारी डाटा Venn Diagram की। डाटा Venn Diagram में क्या होता है, different type of geometrical figure हमारे पास यूज होते हैं और उसमें कुछ ना कुछ डेटाज अवेलेबल होते हैं, वो हमें पिक करना होता है। दो ही तरह के क्वेश्चन होते हैं। तो उन्हीं दो तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो हम करेंगे कवर। ये जो टॉपिक है, चाहे सीजीएल देख लो, अब मैं क्लियरली बोल ही देता हूँ और नेक्स्ट टाइम से मैं बोलूँगा, क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो इंट्रो भी ध्यान से सुन लेना। ये सीजीएल में, CHSL में, MTS, CPO, हर एक एग्जाम में इसका एक क्वेश्चन पड़ा हुआ है। अब काफ़ी स्टूडेंट्स के मुझे डाउट डाउट ये आए थे मैसेजेस के थ्रू टेलीग्राम चैनल पे कि उनको डाउट्स यहाँ पर ये आए सीजीएल का जब वो एग्जाम दे के आए कि कुछ एक टर्म्स ऐसी थी जिनका उन्हें मीनिंग ही नहीं क्लियर हुआ कि वो किस तरह से दूसरे पैरामीटर के साथ कनेक्शन में बैठेंगे। तो टॉप लेवल के क्वेश्चंस ही उठाए हैं, ज़्यादा ईजी वाले मैंने उठाए भी नहीं है क्योंकि शिफ्ट्स आप खुद चूज़ कर लो कितनी थी, CGL, CHSL, MTS सभी मिला के काउंट कर लेना उंगलियों पे कितनी शिफ्ट थी। तो इसमें लिमिटेड क्वेश्चन है, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा इस वीडियो के अंदर क्योंकि नॉर्मली आपको उनके बीच में रिलेशन फिगर आउट करना बता दूंगा कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन वहाँ से पूछे गए थे टॉप लेवल के, मतलब इन्हीं के थ्रू ही आपको अगले एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब सेम नहीं आएंगे, कैटेगरी सेम रहेगी। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं फिर। तो बेसिक आइडिया तो आपको होगा ये सभी चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहले हमें फिगर आउट करना है यहाँ पर वुमेन रिसर्चर्स और इंट्रोवर्ट्स के बीच में क्या लॉजिकल Venn Diagram बनेगा, महिला शोधकर्ता और अंतर्मुखी। अब लॉजिकली ऐसे सोचना है आपको कि सबसे पहले आप पहले दो पैरामीटर को टारगेट करो। अगर जिन्होंने ये टॉपिक नहीं भी किया हुआ उनके लिए बहुत ही बेनिफिट है ये पॉइंट। वुमेन और रिसर्चर्स, मतलब पहले दो टारगेट करते हैं हम, कौन से दो पैरामीटर्स गिवन है। अब दुनिया में जितने भी वुमेन है वो सारी की सारी रिसर्चर्स तो नहीं है, बट कुछ हैं। इसी तरह जितनी भी दुनिया में वुमेन है वो सारी की सारी क्या है, इंट्रोवर्ट्स, अंतर्मुखी हैं। इंट्रोवर्ट्स पर्सन कौन से होते हैं, जिनको बाहर की दुनिया से कोई लेना देना नहीं है, वो अपनी लाइफ में ही मस्त होते हैं। अब ये ऐसा तो नहीं है कि दुनिया में जितनी भी वीमेन हैं वो सारी की सारी इंट्रोवर्ट हैं, बट कुछ होती हैं। कुछ वुमेन रिसर्चर्स भी हैं, कुछ वुमेन इंट्रोवर्ट भी हैं, और कुछ introvert persons other than women, girls हो गए, बॉयज़ हो गए, मेन हो गए, ठीक है।
तो वो भी तो रिसर्चर्स हो सकते हैं। मैं कहता हूँ चलो गर्ल्स बॉयज़ को छोड़ो, मैन भी तो ऐसे इंट्रोवर्ट पर्सन है जो एज अ रिसर्चर होते हैं। तो यहाँ पर मैन गिवन नहीं है, बट कुछ रिसर्चर्स भी ऐसे हैं जो इंट्रोवर्ट होते हैं। तो मतलब ये तीनों के तीनों पैरामीटर्स जो हैं आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। तो इसका एग्जैक्ट Venn Diagram क्या रहेगा आपका, option number C, that is कि कुछ वुमेन जो हैं वो रिसर्चर्स भी हैं, कुछ रिसर्चर्स जो हैं वो इंट्रोवर्ट्स भी हैं, और कुछ वुमेन एज अ इंट्रोवर्ट्स भी होती हैं। थोड़ा लॉजिकली आपको सोचना होगा इसमें। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या है, फिर से तीन हमें गिवन है, women, mother in law and housewives. अब समझो ध्यान से, यहां पर पहले ही क्लियरिटी हो चुकी है, वाइफ्स पत्नियां, ठीक है, हाउस वाइफ्स मतलब गृहिणियां, वो सारी की सारी कौन होती हैं, फीमेल या वुमेन ही होती हैं सारी की सारी। और दुनिया में जितनी भी मदर इन लॉज हैं वो भी सारी की सारी कौन है, विमेन ही हैं। तो मतलब सारी मदर इन लॉज जितनी भी हैं वो भी विमेन है, हाउस वाइफ भी सारी की सारी क्या है, वो भी तो विमेन है। तो विमेन में जो है आपकी सारी मदर इन लॉज भी आ जाती हैं और हाउस वाइफ भी आ जाती हैं। अब बात आती है इन दोनों में क्या कनेक्शन है। अब जितनी भी दुनिया में मदर इन लॉज हैं, क्या सारी की सारी हाउस वाइफ्स हैं? नहीं, कुछ वर्किंग भी हैं। ओके, तो कुछ पोर्शन मदर इन लॉ का क्या रहेगा, हाउस वाइफ्स रहेगा, बट दोनों के दोनों किसका पार्ट है, दोनों के दोनों किसका पार्ट है, विमेन का पार्ट है, इसलिए यहाँ पर भी आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी। फटाफट अब जल्दी से मैं स्पीड खींच दूंगा क्योंकि आपके पास भी टाइम कम है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा आपका। म्यूजिशियंस, फीमेल्स, डॉटर्स, सिंपल सी बात है, एक सिंपल वाला पॉइंट यहाँ पर पकड़ लो। लॉजिकली अगर सोचें, दुनिया में जितनी भी बेटियां हैं वो सारी की सारी क्या हैं, फीमेल हैं, महिलाएं हैं। दुनिया में जितनी भी डॉटर्स हैं वो सारी की सारी क्या है, फीमेल पर्सन है। अब सारी की सारी डॉटर म्यूजिशियंस तो नहीं है, सारी की सारी फीमेल्स भी म्यूजिशियंस नहीं है, बट कुछ फीमेल्स ऐसे होती हैं जो म्यूजिशियन हैं और कुछ डॉटर्स भी ऐसी होती हैं जो एज अ म्यूजिशियन हो सकती हैं। तो मतलब कि डॉटर्स एंड फीमेल पर्सन का तो ये Venn Diagram बनेगा कि दुनिया में जितनी भी डॉटर्स हैं वो सारी की सारी क्या है, फीमेल पर्सन। इनमें से कुछ म्यूजिशियन हो सकती हैं, कौन कौन सी, फीमेल भी एज अ म्यूजिशियन हो सकती हैं और डॉटर्स भी कुछ एज अ म्यूजिशियन हो सकती हैं। हम सभी को कंसीडर नहीं करेंगे, तो इसका एग्जैक्ट Venn Diagram जो है वो कौन सा बनेगा, ऑप्शन ए के थ्रू। ठीक है, ये देख लीजिए सेम इस तरह से, ये आप कंसीडर कर लीजिए, ये डॉटर हो गई, ये फीमेल्स हो गई और ये सारे के सारे म्यूजिशियंस हो गए। नेक्स्ट नेक्स्ट थ्री पैरामीटर्स हैं, पैराबोला, पॉलीगन और हेक्सागन। अब पहले मैं क्लियर कर दूं, ये जो पैराबोला है वो क्या होती है, एक आर्क टाइप फिगर होती है। तो पॉलीगन जो है एक इनक्लोज्ड फिगर होती है एन नंबर ऑफ साइड्स की। तो पॉलीगन कहाँ से स्टार्ट हो जाता है आपका, ट्रायंगल से, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ये सारे के सारे पॉलीगन। हेक्सागन क्या होता है, षटभुज, जिसकी सिक्स साइड्स हो।
तो हेक्सागन क्या है? एक तरह का पॉलीगन ही है। बात करें पैराबोला की, पैराबोला का ना तो हेक्सागन के साथ कनेक्शन है, क्योंकि हेक्सागन है छह भुजाओं वाला एक फिगर, ज्योमेट्रिकल फिगर। पैराबोला जो है वो कर्व है, इन दोनों के बीच में तो कनेक्शन नहीं है, और पैराबोला जो है वो पॉलीगन भी नहीं है। तो हेक्सागन तो पॉलीगन की टाइप है, बट पैराबोला जो है इन दोनों के साथ कोई भी कनेक्शन में नहीं आएगा किसी के साथ भी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए। ये हो गया आपका हेक्सागन, ये हो गया आपका पॉलीगन और ये हो गया आपका parabola. Okay, next, women, mothers, sister आ गया ना वही देखो जो मैंने इस सेशन के अंदर दूसरा या तीसरा क्वेश्चन ही करवाया अभी। दुनिया में जितनी भी मदर्स हैं वो सारी की सारी क्या है? विमेन। दुनिया में जितनी भी सिस्टर्स हैं वो भी सारी की सारी क्या है? विमेन ही हैं, ठीक है, महिलाएं ही हैं। अब सारी की सारी मदर्स जो है वो भी विमेन हैं, सारी की सारी सिस्टर्स जो हैं वो भी विमेन हैं। अब कुछ मदर्स ऐसी हैं जो सिस्टर भी तो होती हैं, ठीक है, तो ये दोनों जो है आपस में जो है पार्शियली कनेक्टेड होंगे, मतलब सभी मदर्स को एज अ सिस्टर्स नहीं बोलेंगे, सारी माताएं बहनें थोड़ा है, कुछ माताएं ऐसे होती हैं जो बहनें हैं, बट दोनों की दोनों किसका पार्ट होंगी? विमेन का पार्ट होंगी, इसलिए आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर भी? Option number C. Next, coriander seeds, spices, cinnamon, धनिया के बीज, मसाले और दालचीनी। अब अब देखो ये एक बेनिफिशियल पॉइंट है आपके लिए। कई बार क्या है, हमें English में वर्ड्स जो हैं गिवन जो होते हैं रिलेशन फिगर आउट करने के लिए Venn Diagram के थ्रू, वर्ड का मीनिंग अगर ना क्लियर हो ना तो आपको भी पता है कि एग्जाम जो है वो बाइलिंगुअल होता है आपका, दो लैंग्वेजेस में, Hindi में भी English में भी। अगर English में कोई चीज़ क्लियर नहीं हो रही है, Hindi में उस क्वेश्चन में उस वर्ड का मीनिंग देख, देख सकते हैं। अब जो धनिए के बीज हैं और जो दालचीनी है, दोनों अलग अलग क्या है, मसाले हैं। कैटेगरी तो मसाले की ही है, बट धनिया के बीज और दालचीनी दैट इज कोरिएंडर सीड्स और सिनेमन के बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है, बट दोनों के दोनों किसके अंदर आ रहे हैं, मसाले के अंदर। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये आउटर सर्कल जो हो गया आपका स्पाइसीज का हो गया, ये कोरिएंडर सीड्स का हो गया और ये सिनेमन का हो गया, ठीक है, so simple. Reptiles, frog, animals. Reptiles, frog और एनिमल। अब रेप्टाइल जो होते हैं वो होते हैं सरीसृप। फ्रोग की बात करें तो फ्रोग जो है वो एम्फीबियंस एनिमल होते हैं, मतलब जो पानी में भी रहते हैं और धरती पे भी रहते हैं, तो वो रेप्टाइल्स की कैटेगरी में नहीं आते। बट दोनों के दोनों, चाहे मैं रेप्टाइल्स की बात करूं जो सरीसृप है, चाहे फ्रोग की बात करूं, बट दोनों के दोनों क्या है, है तो जानवर ही, दैट इज एनिमल. तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये कैटेगरी हो गई आपकी रेप्टाइल्स की, दूसरी कैटेगरी हो गई फ्रोग्स की, और ये बाहर वाली कैटेगरी किसकी हो गई, एनिमल्स की। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए।
Girls athletes student, girls athlete students, अगर बात करें गर्ल्स की, क्या दुनिया में जितनी भी गर्ल्स हैं सारी स्टूडेंट्स हैं? ज़रूरी नहीं है ना, बट हम ये कह सकते हैं कहीं ना कहीं मेजॉरिटी में, चलो मान लेते हैं, ऑल नहीं कहेंगे, कुछ गर्ल्स जो हैं वो एज अ स्टूडेंट हैं, कुछ गर्ल्स जो है वो एज अ एथलीट भी तो होती हैं। अगर सपोज मैं कह देता हूँ ये गर्ल्स हैं और ये है स्टूडेंट, कुछ गर्ल्स एज अ एथलीट भी तो होती हैं, तो कुछ स्टूडेंट भी तो एज अ एथलीट होते हैं। अब काफ़ी जनता क्या करेगी, ये Venn Diagram बना के आ जाते हैं एग्जाम में कि हमने ये एज्यूम किया है, ठीक है, जो कि ये गलत है। करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका क्या होगा, बी ऑप्शन, क्योंकि कुछ गर्ल्स एज एन एथलीट भी हैं, कुछ गर्ल्स एज अ स्टूडेंट भी हैं, और कुछ स्टूडेंट भी एज अ क्या होते हैं, एथलीट होते हैं। तो आपको थोड़ा लॉजिकली सोचना है, फुल पोर्शन पे मत जाओ, पहले पार्शली आप स्टार्ट कर सकते हो। ओके, पार्शली मतलब एक एक टॉपिक या एक एक कैटेगरी को पकड़ के आप गो थ्रू करते हुए ये सोच सकते हो कि इनमें क्या कनेक्शन बनाया जा सकता है। Next, black haired people, tall persons, weight lifters, check कर लेना, ये MTS के एग्जाम में आ रखा है। Okay, black haired people, tall persons और वेट लिफ्टर्स। अब दुनिया में जितने भी लंबे इंसान हैं, टॉल पर्सन्स, क्या सभी के black hair colour, black haired people हैं? क्या उनके बालों का रंग सभी का काला ही है? नहीं, बट कुछ ऐसे हैं लंबे लोग दुनिया के अंदर जिनके बालों का रंग क्या है, काला। कुछ की बात कर रहे हैं। तो ये पहले दो पैरामीटर्स जो हो गए वो तो हो गए पार्शली। ओके, कुछ लंबे इंसान ऐसे हैं जो वो क्या होते हैं, वेट लिफ्टर्स भी होते हैं, मतलब कि वो जो वजन उठाते हैं, वेट लिफ्टर्स जिम के अंदर टॉल पर्सन्स ऐसे हैं, बट सभी को नहीं बोलेंगे, कुछ टॉल पर्सन्स ऐसे हैं जो वेट लिफ्टर्स भी हैं। तो कुछ टॉल पर्सन्स जो हैं वो ब्लैक हेयर्ड पीपल भी हैं, मतलब इन दोनों में कनेक्शन हो गया, इन दोनों में कनेक्शन हो गया, बात आ गई बस इन दोनों के ऊपर। और कुछ ब्लैक हेयर्ड पीपल ऐसे भी होते हैं जिनके बालों रंग का रंग काला हो, जो वो भी क्या हो सकते हैं, वेट लिफ्टर्स। मतलब यहाँ पर भी ये तीनों के तीनों पैरामीटर्स क्या हैं, आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, आपस में ही लिंक्ड रहेंगे, पार्शली, फुल्ली नहीं कहेंगे, ठीक है। तो अगर आप डिसाइड कर भी लेते हो ना कि इसका Venn Diagram ये बनने जा रहा है, तो थोड़ा लॉजिकली सोच लेना कि आपने किस सर्कल को कौन सा सेट या आ, यहाँ पर एंटिटी है जो वो मेंशन करके ये Venn Diagram कंसीडर किया है, सोच लीजिएगा, ठीक है, वहाँ से और ज़्यादा क्लियरिटी होगी। क्योंकि नो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस भी रहते हैं जिसमें आपका ऑप्शन एलिमिनेशन जो मेथड है वो बहुत ज़्यादा काम करता है, आप वो भी अप्लाई कर सकते हो। Which of the following diagrams indicates, क्या क्या रिलेशन गिवन है हमें, तीन सेट्स के अवेलेबल हैं, फीमेल, गर्ल्स और ब्राइड्स, ठीक है। बात कर रहे हैं यहाँ पर फीमेल, गर्ल्स और ब्राइड्स। अब देखिए गर्ल्स जितनी भी हैं दुनिया के अंदर वो तो सारी की सारी क्या हो गई, फीमेल्स। ओके, दुनिया में जितनी भी ब्राइड्स होती हैं तो वो भी क्या होती हैं, वो भी तो फीमेल्स ही होती हैं। दुल्हन के लिए अगर हम वर्ड बोलें तो दुल्हन क्या है, फीमेल्स के लिए यूज़ होगा। दूल्हे के लिए क्या होता है, ब्राइड ग्रूम। दुनिया में जितनी भी ब्राइड्स हैं वो सारी फीमेल्स हैं। ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आया था क्योंकि इसके डाउट्स मुझे पूछे गए थे एग्जाम के बाद कि इसमें क्या सेट बनेगा Venn Diagram. दुनिया में जितनी भी गर्ल्स हैं वो सारी क्या हैं, फीमेल्स। दुनिया में जितनी भी ब्राइड्स हैं, दुल्हनें हैं, वो भी क्या है, सारी की सारी फीमेल्स हैं। बट अगर बात करें गर्ल्स और ब्राइड की, क्या दुनिया में जितनी भी गर्ल्स हैं वो सारी ब्राइड्स हैं? नहीं। ठीक है, कुछ गर्ल्स ऐसी हो सकती हैं जो वो ब्राइड्स हों, सारी गर्ल्स थोड़ा ब्राइड्स हैं। ठीक है, कईयों की शादी नहीं भी हो रखी। ओके, तो इसका एग्जैक्ट Venn Diagram रहेगा ऑप्शन डी। क्लैरिफाई कर देता हूँ, ये पोर्शन रह गया आपका कौन सा, गर्ल्स का, ये पोर्शन रह गया आपका ब्राइड्स का, दुल्हनों का। ओके, पार्शियली कनेक्टेड होंगी बट दोनों के दोनों किसका पार्ट है, फीमेल्स का पार्ट है। गॉट इट? ये बहुत ही सिंपल था वैसे क्वेश्चन। नेक्स्ट फिर से फीमेल्स, रिलेटिव्स एंड अंकल्स। <clears throat> अब अंकल कौन से आ गए, चाचा, मामा, ताया, ये सारे अंकल्स हो गए। ठीक है, ये नहीं है कि पड़ोस में एक कोई लोग रहते हैं वहाँ पर उनको अंकल को कंसीडर कर रहे हो, ब्लड रिलेशन के कंसीडर अकॉर्डिंगली कंसीडर करना है इसे। ओके, फीमेल्स रिलेटिव्स, क्या दुनिया में जितनी भी फीमेल्स हैं, महिलाएं हैं, क्या वो सारी रिश्तेदार हैं? ऐसा तो नहीं है। हम कुछ को कंसीडर कर सकते हैं, कुछ फीमेल्स ऐसी हैं जो रिलेटिव्स हैं। अगर बात करें रिलेटिव्स और अंकल्स की, दुनिया में जितने भी अंकल्स हैं वो रिलेटिव्स हैं, बिल्कुल हैं। चाचा, मामा, ताया, ये क्या है, रिश्तेदारी तो हैं। तो सारे के सारे अंकल्स जो हैं वो किसका पार्ट हो गए, रिलेटिव्स का पार्ट हो गए। बट कुछ रिलेटिव ऐसे हैं जो क्या होती हैं, एज अ फीमेल होते हैं। ओके, तो सबसे पहले कंसीडर करते हैं इस Venn Diagram को। अगर आपको ऑप्शन को इग्नोर करना है तो पहले चूज करो कौन सा ऑप्शन आंसर नहीं हो सकता। पार्शली ये नहीं हो सकता, पार्शली ये नहीं हो सकता, क्योंकि सारे अंकल्स जो हैं वो रिश्तेदार हैं। इन दोनों में से कोई एक हो सकता है। अब ये वाला पोर्शन अगर मैं डिसाइड करूं तो ये किसको डिनोट करता है, अंकल को, क्योंकि करना पड़ेगा, मजबूरी है। सारे अंकल्स जो हैं वो रिश्तेदार हैं, रिलेटिव्स हैं। ये देखो, कोई भी सर्कल ले लो, ये रिलेटिव ले लो चाहे ये रिलेटिव ले लो, बट ये पता क्या क्लियरिटी दे रहा है। अगर हमने ये चूज़ किया तो सारे अंकल्स जो हैं वो रिलेटिव तो हैं, बट सारे अंकल्स जो हैं वो किसका पार्ट है, फीमेल का। टोटली गलत है, अंकल का जेंडर थोड़ा चेंज करेंगे। ओके, तो ये पोर्शन रहेगा जो डिफाइन करेगा अंकल्स को। सारे अंकल्स जो हैं वो क्या है, रिश्तेदार हैं, रिलेटिव्स हैं। और ये पोर्शन रहेगा किसका, फीमेल्स का, कि कुछ फीमेल पर्सन ऐसी होती हैं जो कौन है, रिलेटिव्स हैं या रिश्तेदार हैं।
Clear? Next, troposphere, atmosphere, mesosphere. अब ये तो बताने की ज़रूरत नहीं है, डिफरेंट लेयर्स के बारे में बोला गया है यहाँ पर, वायुमंडल की या एटमॉस्फेयर की। अब ट्रोपोस्फियर और मीजोस्फीयर में तो कोई कनेक्शन नहीं है, तो सिंपली आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन ए, कि ये दोनों अलग अलग लेयर्स हैं एटमॉस्फेयर की, इसकी एटमॉस्फेयर की, तो ये एटमॉस्फेयर का पार्ट हो गए, इनके बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है। ठीक है, चलिए next, kings queens mothers. Kings queens mothers की बात की जा रही है। <clears throat> अब सुनिए ध्यान से, पहले दो अगर पैरामीटर उठाएं, किंग्स और क्वींस, मेल फीमेल वाला कंसेप्ट हो गया ना, इंडिपेंडेंट रिलेशन है, दोनों में कोई आपस में लिंक नहीं है। किंग्स अलग कैटेगरी हो गई, क्वींस की अलग कैटेगरीज हो गई। बात आती है मदर्स की। अब अगर क्वींस, अब किंग्स और मदर्स का भी कोई कनेक्शन नहीं होगा, फिर वही मेल फीमेल वाला कंसेप्ट हो गया। बात करेंगे बस क्वींस और मदर्स की, ये तो इन दोनों के साथ इंडिपेंडेंट रिलेशन है, इसका सर्कल तो अलग से बनेगा, ठीक है, अलग से सर्कल पक्का बनेगा, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। ये हो सकता है, ये देखो दो सर्कल अलग अलग बने हुए हैं, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये एलिमिनेट हो गया। ओके, क्या दुनिया में जितनी भी क्वींस हैं सारी की सारी मदर्स हैं, या दुनिया में जितनी भी मदर्स हैं सारी की सारी क्वींस हैं? रिवर्स में सोच लो, नहीं ना। कुछ क्वींस ऐसी होती हैं जो एज अ मदर हों, सम पार्शली, तो मतलब इनका तो पार्शली बन जाएगा Venn Diagram, okay, but इन दोनों का इन दोनों के कंपैरिजन में टोटली डिफरेंट होगा, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा हमारा, option number B. Women gynaecologists doctors. अब गायनेकोलॉजिस्ट स्त्री रोग विशेषज्ञ, वो कौन होते हैं? डॉक्टर्स ही तो होते हैं, मतलब डॉक्टर्स की एक स्पेशल कैटेगरी है गायनेकोलॉजिस्ट। तो ये दोनों तो हो गए आपस में कनेक्टेड। इंटरनल ये वाला पार्ट जो होगा वो गायनेकोलॉजिस्ट का हो गया, और वो कौन है, एज अ डॉक्टर है। अब ये नहीं सोचना कि ये डॉक्टर हैं और ये गायनेकोलॉजिस्ट हैं, गलत है। फिर ये पता क्या डिसाइड करेगा, दुनिया में जितने भी डॉक्टर्स हैं वो सारे के सारे क्या हैं, गायनेकोलॉजिस्ट हैं, सारे थोड़ा है, ठीक है। ऑर्थोपेडिक तेरे होते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट भी होते हैं, ओके। तो एक डॉक्टर की टाइप है गायनेकोलॉजिस्ट। विमेन की अगर मैं बात करूं तो कुछ विमेन भी जो है गायनेकोलॉजिस्ट होती हैं, ओके। कुछ विमेन जो हैं वो एज अ डॉक्टर तो आएंगी आएंगी अगर वो गायनेकोलॉजिस्ट हैं। हम सारी विमेन को ही कंसीडर नहीं कर सकते कि सारी की सारी विमेन ही गायनेकोलॉजिस्ट हैं, मैन भी तो होते हैं। तो मतलब कि इन दोनों का तो हो गया कंप्लीट पोर्शन, बट विमेन का जो पार्ट है वो पार्शियली एग्जिस्ट करेगा गायनेकोलॉजिस्ट या डॉक्टर्स के साथ, ओके। तो आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए। क्लियरिटी दे देता हूँ, ये गायनेकोलॉजिस्ट का पार्ट हो गया, ये डॉक्टर्स का पार्ट हो गया, और कुछ गायनेकोलॉजिस्ट एज अ मदर है, कुछ डॉक्टर्स भी है एज अ मदर, वो तो ऑटोमेटिकली आएगा ही आएगा, जब इंटरनल पार्ट ही पार्शियली तो बाहर वाला तो आएगा ही आएगा, ओके।
स्टूडेंट्स, ब्रदर, मेल्स। अब देखो पहले इन दोनों को टारगेट कर लो, जो आपको लगे ना इजीली लिंक बना सकते हैं। दुनिया में जितने भी ब्रदर्स हैं वो सारे के सारे क्या हैं, मेल पर्सन है, पुरुष है, इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा। देखो सिंपल वाला पॉइंट है, बात कहाँ पर अटके अटकेगी, स्टूडेंट्स के ऊपर। कुछ ब्रदर्स जो हैं, दो भाई जो हैं आपस में रिलेशन बना रहे हैं जो भाइयों का, वो स्कूल में पढ़ते हैं, पर दोनों के दोनों क्या हैं, मेल तो हैं ही हैं, वो तो हमने डिसाइड कर लिया। और कुछ मेल पर्सन ब्रदर्स के अलावा ऐसे भी हैं जो एज आ स्टूडेंट होते हैं। तो यहाँ पर भी पिछले क्वेश्चन की तरह आंसर क्या रहेगा, डी ऑप्शन। तो ये रह गया आपका ब्रदर का पार्ट, ये रह गया मेल पर्सन्स, और दोनों के दोनों पार्शियली कनेक्टेड होंगे किसके साथ, स्टूडेंट के साथ। ठीक है, फुल्ली कंसीडर नहीं करने हैं। हाँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ये तो काफ़ियों ने मुझसे डाउट पूछा था एग्जाम के बाद ही। विस्क में डाउट आया था उनको, विस्क होता क्या है, तो मैं आपको विस्क की पिक्चर क्लियर कर देता हूँ। दिस इज अ विस्क, ठीक है, दिस इज अ विस्क जो कि बर्तन के रूप में यूज़ होता है घरों के अंदर। देखो हमारे घर में तो नहीं है, ठीक है, बट देखा ज़रूर हुआ है, जब भी जाते हैं मार्केट में देखा ज़रूर हुआ है कि एज अ यूटेंसिल या बर्तन की कैटेगरी है। ओके, बट यूज़ नहीं किया। मेरे ख्याल से वो दही वो उसके लिए यूज़ होता है ना, हाँ अंडा फेंटने के लिए भी यूज़ होता है, वीडियोज़ में मैंने देखा है, ठीक है, याद आ गया। ओके, तो विस्क जो है एक कैटेगरी है किसकी, बर्तन की, यूटेंसिल की। तो इन दोनों का हो गया तो रिलेशन आपस में इंटरकनेक्टेड। सिक्कल क्या होता है, दरांती। दरांती सिक्कल जो है आपने काफ़ी बार देखा होगा, जो गांव के अंदर है या गांव के बाहर भी घास काटने के लिए एक लोहे की इस शेप में होती है, आपको मेरी ऐसे ड्राइंग है ना, इस तरह से इस शेप में आपने देखा होगा, दिस इज कॉल्ड सिक्कल। तो सिक्कल जो है वो घास काटने के लिए यूज़ होती है, वो बर्तन या की कैटेगरी नहीं है, बर्तन की कैटेगरी नहीं है, बिल्कुल डिफरेंट है। विस्क का तो कोई नामो निशान ही नहीं है इसके साथ कनेक्शन में आए। तो मतलब विस्क जो हो गया वो वो तो पार्ट हो गया यूटेंसिल का, और जो सिक्कल है उसका डायग्राम क्या बनेगा, थोड़े टोटली इंडिपेंडेंट। चलो ये तो हो गया था। नेक्स्ट, ब्रदर्स, फादर्स, टैक्सपेयर्स। हाँ, अब इस पे आते हैं। ब्रदर्स की बात करें, पिछले से पिछले क्वेश्चन में मैंने क्या बताया था, सारे ब्रदर्स जितने भी हैं वो क्या है, एक क्लास के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, कैटेगरी के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, और वो कैटेगरी किसकी होती है, मेल पर्सन्स की। दुनिया में जितने भी ब्रदर्स हैं, अब यहाँ पर आते हैं, पहले दो पॉइंट्स की बात करते हैं। <clears throat> दुनिया में जितने भी ब्रदर्स हैं, क्या वो सारे के सारे फादर्स हैं? कईयों की शादी भी नहीं हो रखी, बट हम कुछ को टारगेट कर सकते हैं कि कुछ ब्रदर्स जो हैं एज अ फादर होते हैं। बात आती है अब टैक्स पेयर्स की। दुनिया में जितने भी फादर्स हैं, क्या वो सारे के सारे टैक्स पेयर्स हैं, टैक्स पे करते हैं? नहीं, कुछ पे करते हैं।
ओके, तो ये हो गया पहले दो पैरामीटर का रिलेशन, ये हो गया नेक्स्ट टू पैरामीटर का रिलेशन। बात आएगी अब किसके ऊपर, टैक्स पेयर्स और ब्रदर्स के साथ। और दुनिया में जितने भी भाई हैं क्या सारे के सारे टैक्स पे करते हैं? सारे थोड़ा करते हैं, या सारे नहीं करते हैं? गलत, कुछ एक करते होंगे, ठीक है, जिनका बिजनेस जो है अच्छा खासा चल रहा है, और ब्रदर्स जो हैं कुछ वो क्या करते होंगे, टैक्स पे भी करते होंगे। तो मतलब ये भी आपस में क्या होंगे, पार्शियली कनेक्टेड होंगे। तो आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। ओके, ये हो गए ब्रदर्स एज अ फादर होते हैं, father as a tax payers होते हैं, और कुछ tax payers as a brothers जो हैं वो भी टैक्स पेयर्स होते ही हैं। विमेन, प्रोफेसर्स, विडोज। अब बात करते हैं यहाँ पर, देखो इसको अभी साइड रखते हैं, पहले और तीसरे को टारगेट करेंगे। पहले विमेन और विडो का तो डायग्राम बनेगा ये। अब ये शुक्र है कि एग्जामिनर ये नहीं पूछता है कि अंदर वाला सर्कल किसका है और बाहर वाला सर्कल किसका है, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑफलाइन में जब मैं टीच करता था तो ये होता था कि कुछ एक ने बोल दिया ये सारे की सारी विमेन हो गई और ये क्या हो गई, विडोज हो गई। तो भाई गलत है, मतलब उनसे लिखने में गलती हुई थी। तो आपको थोड़ा केयरफुली सोचना होगा, विमेन जो है सारी की सारी क्या है, विडोज? बिल्कुल भी नहीं, सोचो भी मत ऐसा तो। बट जितनी भी दुनिया में विडोज हैं वो सारी की सारी क्या है, विमेन है, महिलाएं हैं, ठीक है। दुनिया में जितनी भी विधवाएं हैं वो सारी की सारी क्या है, महिलाओं के लिए इन टर्म यूज़ करते हैं। बात आती है प्रोफेसर की, कुछ विडोज भी एज अ प्रोफेसर हैं और कुछ विमेन भी एज अ प्रोफेसर्स होती हैं। तो इसका एग्जैक्ट Venn Diagram बनेगा ऑप्शन डी। बहुत ही इंपॉर्टेंट Venn Diagram है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया था। आपने आज ही के सेशन में क्वेश्चन देख लिए होंगे कितने सारे आए हैं इसी Venn Diagram के ऊपर। तो ये हो गया पोर्शन विडो का। जितने भी दुनिया में विडोज हैं वो सारी की सारी क्या है, विमेन है, और कुछ विडोज और कुछ विमेन एज अ प्रोफेसर्स भी होती हैं। Next, flowers white clothes, spelling गलत है, क्लोथ्स आएगा। फूल सफेद कपड़ा, फ्लावर और क्लोथ में कोई कनेक्शन होगा? बिल्कुल भी नहीं, इंडिपेंडेंट रिलेशन बनाएंगे। बट कुछ फ्लावर वाइट कलर के होते हैं, कुछ क्लोथ्स भी वाइट कलर के होते हैं। सिंपल सा ए ऑप्शन में Venn Diagram बैठा हुआ है। तो ये बीच वाला पार्ट क्या हो गया किसका, वाइट का, और ये किसका हो गया, फ्लावर्स का, और ये पोर्शन किसका हो गया, क्लोथ्स का हो गया। ठीक है जी, तो आंसर क्या रहेगा, option number A. Next, books, library, chapter, index. अब ये आ गए आपके पास फोर पैरामीटर। ये भी मेरे ख्याल से ये CHSL के एग्जाम में आया था, ठीक है, MTS में तो नहीं था, CHSL के एग्जाम में था। बुक्स, लाइब्रेरी, चैप्टर और इंडेक्स। अब आते हैं धीरे धीरे, पहले तो इन दोनों पे आओ।
लाइब्रेरी के अंदर क्या होती हैं, बुक्स ही होंगी और क्या होएगा। तो मतलब कि पहला दो पैरामीटर्स जो हैं इसको तो डिनोट करेंगे ही करेंगे, ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया हमने, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब एक और चीज़ पे आते हैं, बुक्स के अंदर जो है वो इंडेक्स भी तो होता है, बुक्स के अंदर इंडेक्स भी तो होता है। अगर सपोज ये मैंने बुक्स का बनाया, ये लाइब्रेरी का बनाया, तो बुक्स के अंदर जो है वो इंडेक्स भी होता है, ठीक है, जिसमें लिस्ट लगी होती है कि इस बुक्स बुक बुक के अंदर कौन कौन सी कंटेंट अवेलेबल है, कौन कौन से चैप्टर्स अवेलेबल हैं। आप सीक्वेंस देखते हैं ना उनका, तो वो किसको कहते हैं, इंडेक्स को बोला जाता है। कई बुक्स में कंटेंट भी लिखा होता है। तो ये तो आपस में कनेक्टेड हो गए तीन सर्कल। मैं रिपीट कर देता हूँ इसको, तीन सर्कल किस तरह से कनेक्टेड होंगे। अभी हमने सिर्फ पहले, दूसरे और चौथे सेट को इंक्लूड किया है। सारे इंडेक्स किसका पार्ट है, बुक्स का। तो लाइब्रेरीज में भी क्या होती हैं, बुक्स होती हैं। ये पहला, दूसरा और चौथा पैरामीटर हो गया। बात आती है अब चैप्टर की। क्या इंडेक्स में चैप्टर होते हैं? नहीं, इंडेक्स या कंटेंट जो होता है वो लिस्ट देता है चैप्टर्स की, उसमें पूरा चैप्टर थोड़ा इंक्लूड होता है, बट बुक्स में चैप्टर होते हैं। तो सारे की सारी चैप्टर्स जो हैं वो किसका पार्ट होंगे, बुक्स का। बट उनका इंडेक्स के साथ कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि इंडेक्स जो है एक लिस्ट है। ठीक है, Hindi में भी देखो लिखा हुआ है अनुक्रमणिका, वो इंडेक्स है, एक लिस्ट है टॉपिक्स की, उसमें चैप्टर नहीं इंक्लूड होगा। तो एग्जैक्ट Venn Diagram आपका ये बनेगा, ये भी बाहर निकला, ये भी बाहर निकला, आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी। चलो खैर, ये तो रही हमारी पहली कैटेगरी जिसमें हमने क्या है लॉजिकल Venn Diagram से रिलेटेड क्वेश्चन देखे हैं। अभी हम दूसरी कैटेगरी करेंगे जिसमें कि हम सीखेंगे सीखेंगे क्या, सिर्फ क्वेश्चन का आइडिया लेंगे जो पिछले साल एग्जाम में आ रखे हैं, तो वो कौन से हैं, डाटा Venn Diagram. ओके, तो अगर आप तो बिगिनर हो, तो अगर आप इजी वे से इसी तरह से Reasoning सीखना चाहते हो, यहाँ तो मैं काफ़ी फास्ट वे में पढ़ा रहा हूँ ताकि आप लोगों का टाइम ना वेस्ट हो, एग्ज़ाम भी काफ़ी नज़दीक आ रहा है, तो कोर्सेज़ के लिए इनरोल कर सकते हो। फ्री में भी वीडियोस वैसे अवेलेबल हैं, बट उसमें जो है आपको सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ही कराई गई है, डिटेल में कोई भी टॉपिक अवेलेबल नहीं है। हालांकि अगर आप पे नहीं कर सकते हो तो डिस्क्रिप्शन में ना एक Reasoning की रिवीजन वीडियो का लिंक दिया हुआ है बारह घंटे का, अगर आप कहीं और से भी पढ़ रखे हो ना ज़रूर देख लेना। काफ़ी चीज़ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपको क्लियर होंगी उस चैप्टर के बारे में। क्वेश्चन की तो प्रैक्टिस आप कहीं से भी कर लोगे, बट उसके बारे में जो बेसिक आइडिया या नॉलेज है ना टॉपिक की, वो होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो वीडियो आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है बारह घंटे की वीडियो का। अगर आप पे नहीं कर सकते तो भी वो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी, बट अगर आप पे कर सकते हो तो कोर्सेज़ के लिए इनरोल कर लो, मैं तो ये कहूँगा। फुल डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ है, कोई आपका एक सेकंड भी वेस्ट नहीं होगा उसमें, क्योंकि टू द पॉइंट बातें हैं, ठीक है, रेलेवेंट कंटेंट है। पहले ही दिन आपको सारे की सारे टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, और हर एक चैप्टर के जहाँ जहाँ नीड है क्विक रिवीजन पॉइंट्स, मतलब एग्ज़ाम से पहले कुछ एक हैंडी नोट्स जो आपको चाहिए होते हैं ना कि हाँ यार एग्ज़ाम से पहले मेरे पास आइडिया हो जाए चैप्टर का कि इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें थे, जल्दी से रिवाइज़ कर लूँ। आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, वो सारे के सारे क्यू आर पी की फॉर्म में, क्विक रिवीजन पॉइंट्स की फॉर्म में भी आपको अवेलेबल हैं और सारी की सारी पी डी एफ्स भी के साथ। और अगर आप नए हो ना इस प्लेटफॉर्म पे तो टेलीग्राम का चैनल जो है वो ज्वाइन करना मत भूलना। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो बेल आइकन के साथ, क्योंकि जितने भी हमारे वीडियोस आती हैं उसकी अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए ना तो बेल आइकन प्रेस कर लेना। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि ये जितने भी हमारे सेशंस आगे आने वाले हैं या ये वाला है या जितने भी हो चुके हैं, सभी की पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आप कोर्सेज़ के लिए इनरोल करना चाहते हो तो उसके लिए आपको ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सब कुछ ही डिस्क्रिप्शन में दे दिया, बताओ, ठीक है। तो यहाँ पर जाके कोर्सेज के लिए इनरोल कर सकते हो। कोई भी डाउट आता है, कोई क्वेरी है कोर्स से रिलेटेड, कुछ भी पूछना चाहते हो तो ये हमारा ऑफिशियल नंबर है, कभी भी कॉल करके पूछो या WhatsApp भी कर सकते हो, ठीक है। चलो चलें अब नेक्स्ट टाइप शुरू करने वाले हैं, that is data Venn diagram. नहीं रुको रुको रुको, हाँ ये लॉजिकल Venn Diagram ही चलेगा, मैं एक कैटेगरी भूल गया था इसकी, ठीक है, my mistake. Data Venn diagram इस कैटेगरी के बाद रहेगा, ये भूल गया था, हाँ ये वाले क्वेश्चन भी मुझे मिले थे। हाँ अब ये देखो, ये आया है रिवर्स में, रिवर्स में क्वेश्चन अवेलेबल है जहां पर आपको एक Venn Diagram ऑलरेडी दिया हुआ है। अभी तक हमने क्वेश्चन में क्या देखा था कि हमें एक तीन सेट्स अवेलेबल थे, तीन पैरामीटर्स अवेलेबल थे और ऑप्शन के थ्रू हमें ये डिसाइड करना था कौन सा Venn Diagram लॉजिकली सूट करता है उन तीन पैरामीटर्स को। अब यहाँ पर उल्टा आ गया क्वेश्चन, एक Venn Diagram दे दिया, बस आपको ये बताना है ऑप्शन के थ्रू कौन सा इसके लिए बेस्ट सूटेड है। तो ये क्वेश्चन कुछ और नहीं, बस ऑप्शन के थ्रू ही करना है। तो पहला अगर हम बात करें स्टेशनरी, पेंसिल और स्टेपलर की, सिंपल से पैरामीटर आए हैं, ये तो बहुत बार आया है स्टेशनरी वाली आइटम्स। मैंने कम से कम भी जब मैं क्वेश्चन छांट रहा था तो चार पांच बार तो मैंने स्टेशनरी वाला क्वेश्चन देखा है। तो स्टेशनरी के अंदर कौन कौन सी आ गई ये बना देता हूँ। ये हो गया पार्ट स्टेशनरी का। स्टेशनरी के अंदर पेंसिल्स भी हैं, सारे के सारे स्टेपलर्स भी हैं, ठीक है। तो इसका Venn Diagram तो ये बनेगा। हाँ, मुझे इसके बारे में देखना है कौन सा टर्म्स का कॉम्बिनेशन इसको डिफाइन करता है। ओके, चलिए अब आते हैं यहाँ पर वेजिटेरियन, विमेन और सिस्टर्स के बारे में। दुनिया में जितनी भी सिस्टर्स हैं वो सारी की सारी क्या है, विमेन। पहले भी दो तीन बार बता चुका हूँ। बट वेजिटेरियन की बात करें, सारी सिस्टर्स या सारी विमेन तो नहीं वेजिटेरियन, कुछ एक है, तो ये पार्शियली कनेक्टेड होगा दूसरे के साथ।
सॉरी दोनों के साथ। ओके, तो ये हो गया वेजिटेरियन, शाकाहारी। अब आते हैं इस ऑप्शन पे, गर्ल्स इंटेलिजेंट बॉयज़। इन दो को अगर टारगेट करें, मेल फीमेल का कंसेप्ट, दोनों जो हैं आपस में इंडिपेंडेंट रिलेशन बनाएंगे, बट दोनों के दोनों क्या हो सकते हैं कहीं ना कहीं इंटेलिजेंट। कुछ बॉयज़ भी इंटेलि कुछ इंटेलिजेंट बॉयज़ भी होते हैं, कुछ इंटेलिजेंट गर्ल्स भी होती हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी। बचा कुचा इसके बारे में भी देख लेते हैं। यमुना रिवर्स और कावेरी नदियाँ, रिवर्स दोनों की दोनों कौन है, यमुना भी है और कावेरी भी है, बट दोनों का आपस में क्या रहेगा, इंडिपेंडेंट रिलेशन। दोनों की दोनों नदियाँ ज़रूर हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, फिर से दिया हुआ एक Venn Diagram. चलो पहले को उठाते हैं, डॉक्टर्स फादर्स सिस्टर्स। चलो ये तो कैंसिल ही करो, क्योंकि फादर मेल होते हैं, सिस्टर फीमेल होती हैं। फादर और सिस्टर का तो अलग अलग बनेगा, बट दोनों कहीं ना कहीं एज अ डॉक्टर तो हो सकती हैं, ठीक है। कुछ फादर्स भी एज अ डॉक्टर हो सकते हैं, कुछ सिस्टर भी एज अ डॉक्टर हो सकती हैं। तो ये तो बना पहले का, ठीक है। बी ऑप्शन पे आते हैं, देखो आया ना दोबारा स्टेशनरी वाला, तो स्टेशनरी के अंदर ही कौन कौन इंक्लूड हो जाएगा, स्टेपलर अभी बता के हटा था, और इरेजर भी, और इरेजर और स्टेपलर में कोई भी कनेक्शन नहीं है। ब्यूरोक्रेट्स मेन वीमेन आ गया फिर से मेल फीमेल, दोनों का इंडिपेंडेंट बनेगा, बट दोनों एज अ ब्यूरोक्रेट्स हो सकते हैं कहीं ना कहीं, सभी को नहीं कंसीडर करेंगे। तो फाइनल आंसर क्या हुआ, option number C. Extroverts men handsome, ठीक है। जैसे इंट्रोवर्ट होता है ना अंतर्मुखी, जो सिर्फ अपने काम से ही मतलब रखता है, ऐसे एक्सट्रोवर्ट क्या होगा, अपोजिट, इसको बाहर की दुनिया से ज़्यादा लगाव होता है, ठीक है। या कहीं ना कहीं नेगेटिव टर्म भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब पोक करने वाला, हर एक चीज़ में अपनी टांग अड़ाने वाला, ठीक है, ऐसा बोल सकते हैं। तो एक्सट्रोवर्ट, कुछ मैन एक्सट्रोवर्ट होते हैं, कुछ मैन हैंडसम भी होते हैं, और कुछ हैंडसम जो हैं वो एक्सट्रोवर्ट भी होते हैं। तो यही आपका जो है एग्जैक्ट Venn Diagram बनेगा ऑप्शन नंबर सी का, जो तीनों सेट्स जो हैं गिवन Venn Diagram को डिसाइड करेंगे, क्योंकि बाकियों का तो हमने डिसाइड कर ही लिया है। मतलब ये बेस्ट टाइप रहती है ऐसे क्वेश्चन की कि जहाँ पर आपको रियलाइज होना हो ना यार कौन सा बनेगा, एक बार ड्रॉ करके देख लो ऑप्शन के थ्रू, ऑप्शन एलिमिनेट कर दो। ऑप्शन एलिमिनेशन ऐसे क्वेश्चन के अंदर दी बेस्ट अप्रोच रहती है बाद में, ठीक है। ऐसा कोई क्वेश्चन ही नहीं होगा जो आपसे ना हो, सारे के सारे सॉल्व होंगे। चलो अगला देखो, शुगर केन, गन्ना, फ्रूट, मिल्क। अब शुगर केन ये मत कहना कि वो एक फ्रूट है, ठीक है, गन्ने की खेती होती है तो वो फ्रूट नहीं है। Sugar cane, fruit, milk, milk का कहाँ से फ्रूट के अंदर पार्ट हो गया? ये तीनों जो है इंडिपेंडेंट रिलेशन बनाएंगे। ये हो गया पहले का, हमें ये वाला देखना है। कार्स, बसेस और साइकिल। कार, बसेस, साइकिल जो है वो भी इसी कैटेगरी में आएंगी, तीनों आपस में इंडिपेंडेंट रिलेशन बनाएंगे। मोटरसाइकिल्स, व्हीकल्स, स्कूटर, ये आपका फाइनल आंसर, क्योंकि सारे के सारे व्हीकल्स, सॉरी।
सारे के सारे स्कूटर्स, सारे के सारे मोटरसाइकिल्स, दोनों किसका पार्ट है? व्हीकल्स। व्हीकल्स की अलग अलग कैटेगरी हो गई वाहनों की, स्कूटर मोटरसाइकिल दोनों अलग अलग हैं, बट दोनों हैं तो व्हीकल ही। स्पाइसेस, क्यूमिन और मेटल। क्यूमिन होता है जीरा आई थिंक, ठीक है। तो क्यूमिन जो है वो किसकी टाइप हो गई? मसाले की। मेटल का तो इनके साथ कोई कनेक्शन ही नहीं है, तो ये डी ऑप्शन का Venn Diagram. मैं सभी क्लियर कर दूंगा, ज़रूरी नहीं है कि जो क्वेश्चन में गिवन है सिर्फ उसी का बताऊं। Next again fathers doctors males. दुनिया में जितने भी फादर्स हैं वो सारे के सारे क्या हैं? मेल पर्सन है। अब इस तरह की तो फिगर आपको हाँ हो सकती है, और बट कुछ फादर्स एज अ डॉक्टर होते हैं और कुछ मेल्स भी एज अ डॉक्टर होते हैं। हम ऐसा तो नहीं कहेंगे दुनिया में जितने भी फादर या मेल पर्सन है वही डॉक्टर्स हैं, फीमेल और मदर्स भी तो हैं। तो इसका जो होगा वो पार्शली कनेक्टेड होगा। ये रहा आपका पहले ऑप्शन का Venn diagram. Females, males, aunts, दुनिया में जितने भी आंट्स हैं वो सारी की सारी क्या हैं? फीमेल्स हैं, बट ये तो मेल पर्सन हो गया, अलग से कैटेगरी बनेगी, आपका बी ऑप्शन भी एलिमिनेट। हमने इसके लिए ढूंढना है। फीमेल्स, डॉटर्स, सिस्टर्स, दुनिया में जितनी भी डॉटर्स हैं वो सारी फीमेल हैं, दुनिया में जितनी भी सिस्टर्स हैं वो भी सारी फीमेल हैं, बट कुछ डॉटर्स ऐसी होती हैं जो एज अ सिस्टर हो, ठीक है। तो ये जो है आपका एग्जैक्ट आंसर रहेगा। Mothers, sisters, brothers. Mother, sister, brothers की अगर बात करें कि दुनिया में कुछ सिस्टर ऐसी हैं जो एज अ मदर होती हैं, ये मेल फीमेल का कंसेप्ट रहेगा, ब्रदर का दोनों में से किसी के साथ भी कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसका अलग से डायग्राम बन जाएगा, ठीक है। सारे क्लियर कर दिए, बट एग्जैक्ट आंसर क्या रहेगा हमारा? Option number C. साइड हो रहा हूँ धीरे धीरे, थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि स्क्रीन के सामने ना हो। क्वेश्चन जैसे ही आप देखते हो ना, सबसे पहले उसे खुद सोचा करो कि इसमें से क्या आंसर हो सकता है, पोज करके देख लिया करो, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अगेन सारे के सारे कनेक्टेड हैं। लिटरेट्स, गर्ल्स, फीमेल्स, ये देखो कितनी बार आ गया फीमेल गर्ल्स को लेके तो क्वेश्चन। दुनिया में जितनी भी गर्ल्स हैं वो सारी की सारी क्या है? एज अ फीमेल पर्सन है। और सारी गर्ल्स को तो लिटरेट नहीं बोलेंगे या सारी फीमेल्स को तो लिटरेट नहीं बोलेंगे, बट कुछ एक हो सकती है और होती भी है, हो कह सकती हैं। तो ये पार्शली बनेगा दोनों के साथ ही। ये तो हो गया ए ऑप्शन का। फादर्स, मेल्स, सन्स। अब यहाँ पर कईयों को डाउट आ सकता है, ठीक है, यहाँ पर कईयों को डाउट आ सकता है। इसको डाउट में अगर आए ना आपको, तो एक काम करते हैं, इसको होल्ड पे रख देना, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाओ, डाउट पता है किसमें आएगा? फादर और सन के केस में, बट है तो दोनों के दोनों मेल्स ही, पहले इनको कवर करते हैं, बैट्स, ह्यूमन, मैमल्स। तो बैट जो है वो मैमल्स की कैटेगरी में आता है, ध्यान रखना। बैट्स जो है वो क्या होते हैं, चमगादड़ जो है वो स्तनधारी होते हैं, मैमल्स होते हैं। ओके, तो ह्यूमन भी क्या होते हैं, मैमल्स होते हैं, बट बैट और ह्यूमन के बीच में कोई भी आपस में कनेक्शन नहीं है। ठीक है, तो ये बना सी ऑप्शन का, बट हमें इसे टारगेट करना है। बॉयज़ आर्टिस्ट ब्रदर्स, कुछ ब्रदर्स एज अ बॉयज़ होते हैं, ओके, और कुछ बॉयज़ और कुछ ब्रदर्स एज एन आर्टिस्ट भी होते हैं। तो ये तो तीनों इंटरकनेक्टेड होंगे। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है आंसर, ये भी नहीं है, तो बचा कौन, बी ऑप्शन। तो इसमें मैं क्लियरिटी दे देता हूँ, दुनिया में जितने भी फादर्स हैं वो कहीं ना कहीं किसी के सन तो हैं ही हैं। ठीक है, जितने भी फादर्स हैं वो किसी ना किसी ना किसी के तो सन हैं ही हैं। जितने भी सन्स हैं वो एज अ फादर नहीं बोलेंगे, दुनिया में जितने भी फादर्स हैं वो एज अ सन तो हैं ही हैं, और दोनों के दोनों किसका पार्ट है, मेल पर्सन का। तो एग्जैक्ट आपका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। हाँ, अब शुरू हुआ है देखो डेटा Venn Diagram. थोड़े टाइम टेकिंग वाले क्वेश्चन उठाए हैं, हालांकि ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान होता है, बस आपको फिगर आउट करनी होती है geometrical figure, different different areas को टारगेट करना होता है, आपको खैर पता ही है। ओके, तो इंपॉर्टेंट या टॉप लेवल के क्वेश्चन ही मैंने उठाए हैं, इनकी काउंटिंग कम होगी क्योंकि हद से ज़्यादा आसान आ रखे थे। सीजीएल में तो एक दो शिफ्ट में ही आ रखा था ये, CHSL में भी दो या चार शिफ्ट में ही आ रखा था। ठीक है, तो बाकी जितने भी शिफ्ट में आ रखे थे सारे ईजी थे, टॉप लेवल के क्वेश्चन मैंने सामने रख दिए हैं। अब यहाँ पर देखो, आपको मेन ज्योमेट्रिकल फिगर को टारगेट करना है, क्वेश्चन को एग्जाम में कैसे गो थ्रू करना है। हेक्सागन देखा जाए तो तीन ज्योमेट्रिकल फिगर है, हेक्सागन जो फार्मर्स को रिप्रेजेंट करता है, ट्रायंगल जो है वो रिप्रेजेंट करता है विलेजर्स को, और स्क्वायर जो है, वर्ग जो है वो रिप्रेजेंट करता है बेनिफिशरीज को। ठीक है, तो तीन आपके पास ज्योमेट्रिकल फिगर है, हेक्सागन, ट्रायंगल और स्क्वायर। टारगेट देखो क्या हो रहा है, हाउ मैनी फार्मर्स, फार्मर्स मतलब hexagon, are there who are villagers, villagers मतलब ट्रायंगल, एंड बेनिफिशरीज ऑल्सो, मतलब तीनों ही कैटेगरी की बात कर रहा है कि कितने फार्मर्स ऐसे हैं जो विलेजर्स भी हैं और बेनिफिशरीज भी हैं। तो मतलब तीनों ही मिला के आपको देखना है कि कौन सा आपको डाटा अवेलेबल है, तीनों का कॉमन पार्ट कौन सा होगा जो ट्रायंगल के अंदर भी इंक्लूड हो, स्क्वायर के अंदर भी इंक्लूड हो, हेक्सागन के अंदर भी इंक्लूड हो, that is number five, D option, simple. आगे देखिए क्या है, पहला है ट्रायंगल, जो ज्योमेट्रिक फिगर है ना उसको टारगेट करो। एक ट्रायंगल है जो वो प्लेयर्स को डिफाइन करता है, हेक्सागन षटभुज जो है वो भारतीयों इंडियंस को डिफाइन करता है, रेक्टेंगल आयत जो है वो किसको डिफाइन करता है, बॉयज़ को। तीन कैटेगरी हो गई। अब देखो पूछा क्या गया है कि how many Indians are players, Indians भी चाहिए प्लेयर्स भी चाहिए, मतलब कि ट्रायंगल भी चाहिए और हेक्सागन भी चाहिए।
but not boys, मतलब ट्रायंगल प्लस हेक्सागन चाहिए, इनका कॉमन पोर्शन चाहिए, बट बॉयज़ नहीं चाहिए, मतलब रेक्टेंगल का पार्ट वो ना हो। मतलब ट्रायंगल और हेक्सागन का कॉमन पोर्शन देख लो, ट्रायंगल और हेक्सागन, ये रही ट्रायंगल और उसके अंदर हेक्सागन का कौन कौन सा पार्ट आ रहा है, एक तो आठ आ रहा है, बट ये आठ देखिए रेक्टेंगल का भी तो पार्ट है, बट बॉयज़ का पार्ट तो हमें कंसीडर ही नहीं करना, तो बच्चा का कौन, सिर्फ और सिर्फ नंबर टेन। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, दिख रहा है ना, हाँ विजिबल है। नेक्स्ट पे आइए, आई थिंक ये विजिबल नहीं होंगे तो मैं क्लियर कर देता हूँ। ये हो गया डांसर्स और ये हो गया जिमनास्ट, ये हो गए सिंगर्स। पिक्सल फट रहे होंगे ना क्योंकि इमेज उठाई है क्रॉप करके, नहीं प्रीवियस ईयर, क्या करें। तो देखिए यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं, यहाँ पर मेंशन ही कर दिया है सर्कल किसको रिप्रेजेंट करता है, ट्रायंगल किसको रिप्रेजेंट करता है और रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, अब पूछा क्या जा रहा है ये देखो, how many dancers are, dancers मतलब बात किसकी हो रही है, ट्रायंगल की, मतलब यहाँ पर ट्रायंगल तो इंक्लूड होगा ही होगा। Okay, how many dancers are either gymnast और सिंगर्स बट नॉट बोथ, कि ऐसे कितने डांसर हैं जो जिमनास्ट भी हैं, संगीतकार सिंगर्स भी हैं, बट दोनों के दोनों नहीं हैं। तो हम पहले ऐसे ट्रायंगल्स का पार्ट देखेंगे, डांसर्स का पार्ट देखेंगे जो जिमनास्ट के अंदर इंक्लूड हो रहा हो, मतलब सर्कल का पार्ट हो, तो वो कौन सा है, नंबर तीन। ओके, और तो और और कौन सा है, नंबर दो नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ किसके अंदर आ रहा है, दो, क्योंकि ट्रायंगल और सर्कल हमें दोनों को कंसीडर करना है। तो यहाँ पर वैल्यू क्या आ रही है, नंबर तीन। अगर आपको विजिबल नहीं हो रहा तो ये वैल्यू हमारे पास क्या है, नंबर तीन। और देखें तो ये सोलह नंबर जो है वो सर्कल का पार्ट नहीं है, तो सिर्फ एक ही वैल्यू ऐसी है जो ऐसे डांसर्स हैं जो जिमनास्ट का पार्ट है। अब ऐसे डांसर्स देखेंगे जो किसका पार्ट हो, सिंगर्स का, मतलब कि रेक्टेंगल का। डांसर्स और रेक्टेंगल दोनों इंक्लूड होने चाहिए, डांसर्स और रेक्टेंगल। ये देखो ये नंबर नाइन अवेलेबल होगा आपको, ये ट्रायंगल में भी आ रही है फिगर और ये रेक्टेंगल में भी आ रही है। सत्रह को इंक्लूड मत करना क्योंकि ये तीनों की तीनों कैटेगरीज हो गई। तो हमें ये बोला गया है कि कुछ डांसर्स ऐसे हों जो या तो जिमनास्ट हों या सिंगर्स हों, बट दोनों के दोनों ना हो। तो ये ऐसे डांसर्स होंगे जो दोनों के दोनों होंगे, जिसके बारे में हमें मना किया गया है, ये डाटा तो चाहिए ही नहीं। उसके बाद ये पंद्रह जो है वो सर्कल और सिंग रेक्टेंगल का पार्ट होगा, बट हमें तो ट्रायंगल भी इंक्लूडेड चाहिए। तो यहाँ पर सिर्फ दो ही टर्म्स आ रही हैं, एक तो नौ और एक तीन। रेस्ट देख लेते हैं, how many dancers are either gymnast, gymnast circle, triangle और सर्कल में नंबर तीन हो गया।
ओके, अरे ये भी तो है, सात भी तो है, ये देखो सात जो है वो रेक्टेंगल का पार्ट नहीं है, तो ट्रायंगल और सर्कल में नंबर सात भी आ रहा है। ओके, थोड़ा दूर से दिखा, सात और तीन दस और नौ उन्नीस आपका जो है वो फाइनल आंसर होगा। ठीक है, इसके अलावा कोई भी और कनेक्शन में नहीं आ रहा। ट्रायंगल और रेक्टेंगल देख लो, ट्रायंगल में सोलह नंबर आ रहा है, हाँ बस ठीक है, इतना ही था। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर क्या पूछा गया है, find the number of students, ये है क्वेश्चन। ऐसे कुल कितने विद्यार्थियों की संख्या है who study two और मोर सब्जेक्ट्स, जो दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। मतलब जो ये वैल्यूज़ है ना छः सात बारह, इनको कंसीडर मत करो, बाकी सभी को ऐड कर दो, सिंपल सा आंसर। ठीक है, क्योंकि दो और दो से ज़्यादा सब्जेक्ट पढ़ने वाले तो ये वैल्यूज़ होंगी। देखो ये दो सब्जेक्ट पढ़ रहे तीन, चार भी और एक भी, बचा कौन, पाँच। ये पांच स्टूडेंट ऐसे हैं जो तीनों के तीनों सब्जेक्ट पढ़ते हैं। ये ओनली वन सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं, ओनली बायो वाले, ओनली English वाले और ओनली मैथ वाले। कितने, बारह, चार पाँच नौ और एक दस और तीन तेरह। बी ऑप्शन आपका फाइनल आंसर। देखो ये सिंपल से हैं, जहाँ मुझे लग रहा था कि हाँ देखने में गड़बड़ हो सकती है, क्वेश्चन थोड़ा आपको टाइम टेकिंग अप्रोच में दिया गया है, तो सिर्फ वही क्वेश्चन मैंने चूज़ किए हैं। ओके, नेक्स्ट कहाँ पर गया, हम्म एक तो है स्क्वायर, वो रिप्रेजेंट करता है डॉक्टर्स को, सर्कल रिप्रेजेंट करता है ब्लड डोनेटर्स को, पेंटागन रिप्रेजेंट करता है किसको, विमेन को। पंचभुज, वर्ग गिवन है, वृत्त गिवन है और पंचभुज गिवन है। तो हमें देखो क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पर, how many women doctors are blood donators. बस सोचने की ज़रूरत नहीं है, तीन ही चीज़ें गिवन थी, वुमेन भी गिवन थी महिलाएं, डॉक्टर्स भी गिवन थे, महिलाएं भी गिवन है दैट इज़ पेंटागन, और ब्लड डोनेटर्स सर्कल भी गिवन है। मतलब तीनों का ही कॉमन पोर्शन हमें टारगेट करना था। तो आंसर क्या आ जाएगा, पचास, that is option number B, क्योंकि हमें ऐसी वीमेन चाहिए जो डॉक्टर्स भी हों और ब्लड डोनेटर्स भी हों। Answer would be fifty, that is B option. Srinagar, Shimla और गंगटोक, तीन डिफरेंट सिटीज़ में लोग ट्रैवल करते हैं, उनका अलग अलग डाटा अवेलेबल है। तो what is the number of families, ये डिफरेंट डिफरेंट फैमिलीज का डाटा गिवन है, who have visited at least two of the places out of Srinagar, Shimla and Gangtok. कम से कम दो स्थानों की बात की जा रही है, कम से कम दो में कौन इंक्लूड होगा, दो तो आएगा ही आएगा, प्लस तीन भी इंक्लूड होगा। पिछले से पिछला क्वेश्चन यही बताया था जो सब्जेक्ट वाला था, जिसमें दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट पढ़ते हैं, वही सेम सिचुएशन है, दो या दो से अधिक, एटलीस्ट टू में इंक्लूड हो गया। इन फैमिलीज में फैमिलीज बतानी है तो आपको नाइन, फोर्टीन और ट्वेंटी वन को इग्नोर करते हुए सारी वैल्यूज़ कंसीडर कर लेनी है, क्योंकि ये ऐसी फैमिलीज़ हैं जो कम से कम दो जगह पे तो ट्रैवल करती ही करती हैं। बाईस, सात और पाँच, ये तो दो में हो गई, पंद्रह तीनों की तीनों, तो तीन जो है वो कम से कम दो में तो आता है।
कम से कम दो मतलब दो तो है ही है, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भी हो सकती हैं। यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा तीन हो सकती हैं। तो पंद्रह और पाँच बीस, बीस और बाईस कितने हो गए, बयालीस और सात कितने हो गए, उनचास। Answer is option number B. Next, फिर से आपको गिवन है सर्कल, ग्रेजुएट्स हैं, वृत्त के बारे में गिवन है डाटा, ट्रायंगल त्रिभुज का आइडिया दे दिया, एम्प्लॉयड पर्सन है, और आयत का डाटा दे दिया, रेक्टेंगल्स का, रूरल फोक है। तो what is the number of rural unemployed graduates. अब ये देखो टर्म, हमें अनएम्प्लॉयड बेरोजगार लोगों के बारे में यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं गिवन। एम्प्लॉयड की बात की गई है और एम्प्लॉयड रोजगार लोग जो हैं वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, ट्रायंगल त्रिभुज को। मतलब जो अनएम्प्लॉयड पर्सन हो गया ना वो ट्रायंगल के बाहर वाला पोर्शन हो गया। अब इसे ऐसा मत सोचना चाहिए तो क्वेश्चन ही गलत है कि अनएम्प्लॉयड का तो हमें डेटा ही नहीं गिवन। तो ये जो ट्रायंगल के बाहर वाला पोर्शन होगा वो क्या हो गया, अनएम्प्लॉयड ही कंसीडर करना है आपको। ओके, तो अनएम्प्लॉयड मतलब ट्रायंगल तो चाहिए ही नहीं, ट्रायंगल तो चाहिए ही नहीं, रूरल ग्रेजुएट्स चाहिए। ठीक है, रूरल ग्रेजुएट्स चाहिए, ग्रामीण स्नातक चाहिए। रूरल ग्रेजुएट्स मतलब कि ट्रायंगल नहीं चाहिए तो रेक्टेंगल और सर्कल दोनों इंक्लूड होंगे, वृत्त भी इंक्लूड होगा, आयत भी इंक्लूड होगा। ओके, तो वो किसको रिप्रेजेंट करता है, नंबर आठ को। सो सिंपल। ठीक है, देखो ये ट्रायंगल का पार्ट नहीं है, सर्कल का पार्ट है और रेक्टेंगल का पार्ट है। ओके, चलिए नेक्स्ट, दैट्स इट. तो ये थे आज के सेशन में क्वेश्चन, थोड़े कम थे और ठीक भी है, जितने भी होंगे ऐसी कोई कंडीशन नहीं होगी कि मैं सारे के सारे उठा के ही ले आऊँ। ईजी वाले नहीं करेंगे क्योंकि हमारा टारगेट जो है वो टॉप लेवल के क्वेश्चन जो है ना वो टॉपिक वाइज ही करवाएंगे। बाकी पेशेंस रखो, आगे वीडियोस का कंटेंट जो है वो रेडी हो रहा है सारे के सारे क्वेश्चन, क्योंकि जितना टाइम पढ़ाने में नहीं लगता ना उससे दस गुना टाइम जो है वो क्वेश्चन छांटने में लग जाता है। फिर उनको चेक करके देखो कि हाँ लेवल कैसा था, प्रूफ रीड प्रूफ चेक, बहुत से झंझट होते हैं। फिर उनको चेक करना कि हाँ क्वेश्चन सही टाइप हो रखा है या टाइप नहीं तो पेस्ट हो रखा है या नहीं, ठीक है, बहुत झंझट होते हैं। अब आपके सामने है कि इस वीडियो को कितना टाइम लगा है, बट इसके पीछे का जो काम है वो बहुत ज़्यादा लेंथी है। पहले हर एग्ज़ाम में से टाइप होगा, फिर उसकी प्रूफ रीडिंग होगी कि सही टाइप हो रखा है या नहीं, सॉल्व करके देखेंगे कौन सा लेवल के हिसाब से डिवाइड करेंगे, कौन सा सही है, ठीक ठाक है, मॉडरेट है या हाई है। ईजी वाले को हम साइड कर देते हैं। तो इतने सारी शीट्स में से ये एग्ज़ाम शिफ्ट में से ये सारा निकालना, ठीक है, तो आप समझ सकते हो। तो सारे के सारे अभी नेक्स्ट वीडियोस जो हैं वो रेडी हो रही हैं, टेंशन मत लो, उनका कंटेंट जैसे ही रेडी हो जाएगा मैं जल्दी से जल्दी अपलोड करवा दूंगा। जो भी आपकी डिमांड है क्लासिफिकेशन की, एनोलॉजी की, एनोलॉजी में अलग अलग कैटेगरीज होती हैं, number analogy, word analogy, group analogy, तीन नंबर्स वाला एग्जाम्पल लिख के भेजी है काफ़ी उन्होंने मुझे, ठीक है, उसे ग्रुप एनोलॉजी बोलते हैं, सारी मिल जाएंगी। ओके, टेंशन मत लो। अगर हुआ ना हफ्ते में अगर मेरी दो वीडियोज़ आ रही हैं तो मैं तीन या चार भी दे दूंगा, ठीक है। तो बी पेशेंट, जल्दी से जल्दी, बस पीपीटीज बनने की देरी है, जैसे ही कंटेंट बन गया साथ के साथ अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। बस इतना तो विश्वास रखो भाई। चलो जी, ये था इतना ही। बाकी टेलीग्राम चैनल जो है वो ज़रूर ज्वाइन कर लेना, इसकी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। जल्दी ही मिलूंगा अगली वीडियो के साथ, तब तक पढ़ते रहो, थोड़े ही दिन बचे हैं, ठीक है, पूरा जोर लगा दो। ओके, टीयर वन तो क्रैक करना ही करना है, एक बार ये क्रैक कर लो फिर टीयर टू भी देखेंगे, ठीक है ना। चलो, हालांकि reasoning नहीं है बट स्टिल यही नैया पार कराने वाला है आपको सेक्शन। ओके, reasoning ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट कर सकते। चलो टेक केयर, गुड बाय, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। Thank you so much.